Hello everyone, good morning to all the students who are watching the class 24। स्वागत है आप सभी का class24 के शानदार सेशन के अंदर। जैसे कि आपको पता है कि जनवरी में आपके ग्रुप डी का पेट जो है वो शुरू हो गया था, काफ़ी सारे पेट की डेट्स निकल भी चुकी है और फरवरी तक आपका ये पेट कंप्लीट हो जाएगा और railway से वैकेंसीज जो है वो मांगी गई हैं अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा, जो आपके मिनिस्टर ऑफ railway हैं उनके द्वारा पोस्ट जो है वो मांगी गई है, कितनी खाली है। तो नेक्स्ट आपका जो रिक्रूटमेंट है वो एएलपी का ही हो सकता है या फिर सेकेंड ऑप्शन आपके पास आरपीएफ का है। ज़्यादा चांसेस या मैक्सिमम चांसेस एएलपी के ही हैं, लेकिन हम ये नकार नहीं सकते कि आरपीएफ भी जो आया है वो आपका लाइंड अप है कहीं ना कहीं, राइट। फॉर दैट मैटर आप लोग को याद रखना है कि हम अगर एएलपी की नोटिफिकेशन का इंतजार करेंगे तो नोटिफिकेशन के बाद मात्र हो सकता है आपको दो या तीन महीने का ही टाइम दिया जाए पढ़ाई करने के लिए, और उतने टाइम पे आप science, GK, maths, reasoning cover नहीं कर सकते हो। इसलिए हमें आज से ही साइंस, जीके, मैथ्स जो है वो कवर करनी होगी। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कि आपका RRB ALP and technician दोनों की वैकेंसी जो है आने वाली है, और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Exam Pattern क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्या है या क्वालिफिकेशन। कहीं ये ना हो कि हम साथ साथ में फ्लो फ्लो में सब तैयारी कर रहे हैं, हम भी तैयारी कर रहे हैं, बाद में पता लगा कि एलिजिबिलिटी तो है ही नहीं, क्वालिफिकेशन जो है वो हम फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए आज जो है ना इस वीडियो से समझ लीजिए कि कैसे आपकी एलिजिबिलिटी और क्वालिफिकेशन आपकी नापी जाती है। बहरहाल क्योंकि एएलपी की तैयारी करनी है आज से, इसीलिए हम basic science का एएलपी स्पेशल या ALP and technique technician special जो है ना वो बैच जो है वो मैं साइंस का लॉन्च करने जा रही हूँ। आज ही से इसकी एनरोलमेंट शुरू हो जाएगी और वेडनेसडे यानी कि कल जो है इसका एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी जाएगा, ठीक है। अब यहीं पे मैं बता दूं आपका इंट्रोडक्शन वीडियो से रिलेटेड कि फर्स्ट थ्री यहाँ पे मैं आपके जो सब्जेक्ट हैं फर्स्ट थ्री सब्जेक्ट जो हैं वो तो आपके कवर होंगे ही, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी। उसके अलावा इस सेशन में ऐसा क्या स्पेशल है कि एएलपी या किसी भी एग्जाम के लिए आपको इसे ज्वाइन करना चाहिए, तो वो है आपका EVS and science and technology. अगर आप ईवीएस एनवायरमेंटल साइंस को देखेंगे तो यहाँ से काफी क्वेश्चन आपके कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, और एएलपी के तो आपके जो सिलेबस है उसी में ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी मेंशन है जीके वाले पोर्शन में। लेकिन मुझे लगता है क्योंकि आप साइंस के स्टूडेंट हो और जब आप साइंस पढ़ते हो ना तब आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले जो पॉइंट्स हैं वो भी बढ़िया से समझ आएंगे। मैं आपको कंप्लीट बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री हर टॉपिक के आपको MCQs, printable notes, bilingual classes, complete note, उसके बाद एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जो ग्रुप डी के लिए हाई तौबा मची हुई थी कि भाई एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जो है वो अपने को कैसे कवर करना है, न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है एएलपी के लिए, डायग्राम हो गया, और आपके हंड्रेड फ्री टेस्ट साथ में EVS and science and tech की जो क्लासेस है वो भी चलने वाली हैं, राइट। कोर्स का जो ड्यूरेशन है वो 8 पीएम टू 9 पीएम होने वाला है, मंडे टू फ्राइडे, और कोर्स तब तक चलेगा जब तक खत्म नहीं हो जाता। या फिर अगर मैं एएलपी के स्पेशल कोर्स है तो मैं आपको बता दूं एएलपी के एग्जाम से पंद्रह दिन पहले ये कोर्स मेरी तरफ से खत्म हो चुका होगा।
राइट right. और यहाँ पे मैं बता दूं रुपीज फोर्टी नाइन मैंने क्यों करा, जबकि पिछले कोर्स की फीस मेरी ज्यादा थी, या फॉर that matter triple nine की मैं बात करूं तो आप लोग याद रखिए ये फोर नाइनटी नाइन सिर्फ थ्री डेज के लिए, ओनली थ्री डेज, राइट। ये आज का दिन जो है ना वो इसमें इंक्लूड कर लीजिए, that is Tuesday, Wednesday introduction session के बाद ही बच्चे जो है वो ले पाएंगे, और ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, थर्सडे जो है ना ये आपका लास्ट डेट होगा जहाँ पे आप 499 में एनरोल कर सकते हो। मैं पांच चीजें आपको बता रही हूँ, biology, physics, chemistry, environmental science, science and technology, NCERT exemplar, सारे के सारे आपके कंप्लीट नोट्स आपको मिलेंगे, एमसीक्यूज मिलेंगे। हर चीज की भी वैल्यू, वैसे तो अच्छी चीज की कोई वैल्यू नहीं होती, but despite of that 499 makes a very short range, ठीक है। उसके अलावा चलिए एक बार class24 लेना कैसे है, तो class24 एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए। वहां पे आप railway वाले सेक्शन में जाइएगा, railway वाले सेक्शन में आपको ALP science बैच 2 जो है वो नजर आएगा, या साइंस बैच 2 नजर आएगा। For that matter science batch 2 पे जाके क्लिक करिएगा, बाय नाउ का प्रोसीजर आएगा, क्लिक कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन rrb इसको कंडक्ट करा रही है। दो फेजेस में आपका ALP का पेपर होने वाला है, असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन। जॉब लोकेशन आपकी कहीं पे भी दी जा सकती है, तो ये मत सोचना मेरे राज्य में ही मुझे मिलेगा या मेरी सिटी के आसपास। एप्लीकेशन ऑनलाइन ही भरी जानी है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नोटिफाई किया जाएगा बहुत जल्दी, और यही चीज़ है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार भी कर रहे हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं। Vacancies yet to be announced है, नोटिफिकेशन आएगा तो ये, अ, जो है वैकेंसीज भी आएंगी। हालांकि rrb की साइट्स पे येट टू बी अनाउंस्ड वाला जो पार्ट है ना वो अब दिखने लग गया है, तो हो सकता है फरवरी के एंड तक, राइट, कोशिश करते हैं फरवरी के एंड तक आएगा। अब क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, जो इस वीडियो का मेन मकसद भी है। ALP जो आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन 2023 के लिए देगी, जिसमें ALP का जो सेगमेंट है वो आपकी 10th SSLC ITI course के साथ, जिनके लिए काफी बच्चे बोलते भी हैं, कोर्स अप्रेंटाइज का डिप्लोमा डिग्री किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। टेक्नीशियन की अगर हम बात करें तो अगेन टेंथ, टेन प्लस टू फिजिक्स के साथ और मैथ्स के साथ, course completed at apprentices, diploma in engineering from a recognised institution और यूनिवर्सिटीज। याद रख लीजिए यहाँ पे डिग्री आपकी किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से ही होना चाहिए, और टेंथ <clears throat> जो है ना वो आपका आई कोर्स टेंथ जो है वो आपका पास होना चाहिए किसी भी अच्छे यूनिवर्सिटीज के साथ में, राइट। ALP का एग्जाम आपके दो पैटर्न में होता है या दो फेजेस में होता है, जिसमें आपकी एक है स्टेज 1, एक है स्टेज 2। सीबीटी सेकंड स्टेज में आपके पास पार्ट ए और पार्ट बी दो चीजें आती हैं। तो फर्स्ट स्टेज सीबीटी जो है वो एक कॉमन एग्जाम होगा <clears throat> जो कि ALP टेक्नीशियंस के लिए और ALP के लिए कॉमन होगा, जबकि सेकंड स्टेज सीबीटी जो है वो सिर्फ ALP के एग्जाम, ALP के बच्चों के लिए होगा। फर्स्ट स्टेज सीबीटी में आपके पास मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो आपके 75 आएंगे। इसकी जो फॉर्मेशन है, क्वेश्चंस का नंबर है, कितने क्वेश्चन कहाँ से आने हैं, ये सब के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा।
क्वेश्चंस कितने आते हैं, कहाँ से आते हैं, ये डिटेल नोटिफिकेशन जो आएगा तब पता लगेगा। पहले के नोटिफिकेशन के बेसिस पे हम ये चीजें एकदम डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि माइंड में फिर वही सेट हो जाता है, और मैं नहीं चाहती आपके अभी इस पॉइंट पे कहीं पे भी माइंड में कुछ भी ऐसा सेट हो जो आगे की चीजें जो है वो खराब कर दे। तो बहरहाल पिछली बार की मैं बात करूंगी तो 60 मिनट में, एक घंटे में 75 क्वेश्चन जो है वो आपको कंप्लीट करने थे सीबीटी वन के लिए। Second stage CBT part A hundred question थे, 90 मिनट्स, सेम चीज थी ये पार्ट स्टेज वन स्टेज टू, बस थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन और नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दिए थे। सेकंड स्टेज सीबीटी में पार्ट बी 60 और 60 मिनट में 70 क्वेश्चन करने थे। मैं अगर यहाँ पे सीबीटी वन की बात करूं सिलेबस की, तो आप याद रखिए मैथ्स, जनरल इंटेलिजेंस जो कि रीजनिंग से रिलेटेड है, basic science एंड इंजीनियरिंग और general awareness and current affair से रिलेट करता है। जनरल साइंस में देखिए मैथमेटिक्स में आपके पास जो भी सिलेबस होता है जिसमें trigonometry, simple and compound interest, profit loss, algebra, geometry, elementary statistics, square roots, age calculation, calendar, clocks, ये सब चीजें आती हैं। आपके पास जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में data interpretation, Venn diagram, mathematical operation, syllogism, conclusion and decision making, similarities and differences, आपके statement, argument and assumption. General science पे आ जाते हैं। कई बच्चे बहुत ही टेंशन लेते हैं और सोचते हैं फिजिक्स ही आएगी। जब आप एएलपी का और टेक्नीशियन का पेपर देखने जाओगे तो सीबीटी वन में भी बस फिजिक्स आएगी। आप लोग याद रख लीजिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंसेज यानी कि बायो आपके टेंथ स्टैंडर्ड तक का लेवल का पूछा जाएगा। सीबीटी में कोई डिमार्केशन नहीं है कि सिर्फ फिजिक्स ही आएगी, वो चीज दिमाग से निकाल दीजिए। उसके अलावा general awareness and current affair session में पहला ही टॉपिक जो आपको पिछले साल मेंशन किया था वो था साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ये 2018 के बेसिस पे है। चीजें ऑफकोर्स चेंज होंगी, लेकिन क्या चेंज होगा वो हमें पता तो लगेगा पहले वाले से, ताकि हम एम्फेसिस कर पाए। Science and technology, sports, culture, personality, economics, politics. हालांकि हिस्ट्री, ज्योग्राफी भी इसमें शामिल होता है, बट आप देख पा रहे होगे कि एम्फेसिस जो दिया गया है वो sports and technology, sports, culture और पर्सनालिटी पे था। अगेन I repeat कि जो भी नोटिफिकेशन आएगा उसमें हमें वेट करना पड़ेगा कि क्या कुछ चीजें चेंज होती हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एएलपी जो है वो बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे हैं, इंजीनियर्स तो काफी अच्छे से वेट करते हैं, जो डिप्लोमा करे हुए हैं ना वो बच्चे भी वेट करते हैं। तो हम सिलेबस का जो सीबीटी टू का पार्ट है, या मैं एक पेपर आपके सामने लेके आऊंगी 2018 में एएलपी का पेपर कैसा आया था, ये एक वीडियो मैं आपके सामने करने वाली हूँ। वहां से आपको चीजें समझ आ जाएंगी कि जो 75 क्वेश्चन है जो 60 मिनट में करने थे वो कैसे थे, क्या थे, कैसे किया गया था, पेपर का पैटर्न क्या था। ठीक है, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो, ईवीएस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ आज से आपका बैच जो है वो एनरोल आप कर सकते हो। इस बैच में आपकी मैं सब कुछ कंप्लीट कराऊंगी, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री और एमसीक्यूज हर टॉपिक के करने हैं। बाइलिंगुअल क्लासेस होंगी, कंप्लीट नोट्स आपको दिए जाएंगे। मेन फोकस जो है वो इन चारों सेक्शंस पे है, ठीक है। NCERT example, science and NCERT numericals and Venn diagram, environmental science and science and technology भी, और हंड्रेड फ्री टेस्ट जो है वो आपका स्पेशल फीचर है। ये सब चीजें आपको रुपीज फोर नाइन्टी नाइन में ही प्रोवाइड की जा रही हैं, लेकिन ये फोर नाइन्टी नाइन जो है वो only for first three days है। अगर आज आप एनरोल कर लेते हो, दैट इज ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, तीन दिन में अगर आप एनरोल कर लेते हो तो द प्राइस इज फोर नाइन्टी नाइन, वरना नाइन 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 है ना। आपको पता है कि साइंस में कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एएलपी में दो हज़ार अठारह में मुझसे पढ़े थे और सीबीटी और पूरा पेपर बहुत अच्छे से क्वालिफाई भी हुए हैं। कुछ ऐसे बच्चे मैं आपके सामने भी लेके आऊंगी, इंटरव्यूज जो सेशंस हैं वो हम करेंगे ताकि बढ़िया से आप समझ पाओ। आप class24 एप्लीकेशन में जाइएगा, डाउनलोड करिए एप्लीकेशन, वहां पे आप जाएंगे, आपको रेलवेज वाले सेक्शन में जाना है और एएलपी वाला जो सेक्शन है वहां पे जाके आप साइंस बैच टू जो है वो लिखा होगा, साइंस बैच टू, ठीक है, special science special batch two, science special two आगे लिखा होगा। इस बैच पे जाइए, एनरोल कर लीजिए। और वेडनेसडे को जो है ना वो इसकी पहली इंट्रोडक्शन क्लास भी होगी, उसको देखना कहीं से भी नहीं भूलेगा, नहीं तो हो जाएगी दिक्कत, क्योंकि पहली क्लास से मेरे साथ आप रहिए, क्योंकि फोर नाइन्टी नाइन में यही पांच से ज़्यादा चीज़ें मैं आपको करा रही हूँ, तो पर चीज़ जो है वो हंड्रेड की भी नहीं हो रही है, है ना। एमसीक्यूज हैं, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स हैं, डायग्राम्स हैं, आपके बहुत सारे <clears throat> जो एमसीक्यूज हैं जो कि टॉपिक वाइज होते हैं, उसके अलावा आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ईवीएस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी है। तो you just list the thing, तो आपके हिसाब से चीज़ें ठीक होंगी। तो मैं आपको यहाँ पे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल देन, शाम को सात बजे हमारी स्टैटिक जीके की क्लास होती है जो एएलपी और railway के साथ साथ एसएससी के एग्जाम को भी कवर कर रहा है, वहाँ पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you so much, bye bye.